आजकी विडियो में हम Quality की कुष्यन को साज्व करेंगी में Quality का नूला पर इसके बाद उस पास से इस पार्स भी करेंगी तो सबसे पहले Journal Farm of the Quality की कुष्यन आमें गेवनी और इस Journal Farm of the Quality की कुष्यन को हम मैं Completely Square साज्व करेंगी तो complete scale जो मेतर दा हो ये था कि पर इसी को shift कर रहे हैं hand side पर तो हमें shift किया फिर इसके बाद x-quill के साथ जो भी विडियो सो जो भी ठरम हो x-quill के साथ जो भी विडियो उसको develop करना है तो उसके साथ ये था तो हमें developing एंबो से थी पर इसके बाद x-quill के साथ जो भी विडियो इसके साथ जो भी विडियो इस विडियो को divide करो टूबर इससे जो भी विडियो बनेगी उसका square लेओ और दोनों तरफ 8 करो तो हमने यहाबर x-quill कोफिशन था उसका square लिया तो उसको simplified form में पर लिट लिए और दोनों तरफ 8 भी किया यहाबर भी हमने 8 किया और यहाबर भी हमने 8 किया जब आपने left hand side पर देखा तो left hand side से एक फरोला बनता है वो किस तरह बनता है अगर आप उसको देखो तो एकी विडियो फार आप चूज करोंकि एकी विडियो है s सहिए बी कि विडियो है b divided by 2a b कि Where क्या है b divided by 2a यहाँ पर हमें चाहिए 2e be तो 2 मेरे लिए अपनी तरस्से फर्मीे आक कि विडियो है और b किविडियो है b divided by 2a तो यहाँ पर डूटू कैंसल हुआ है, तो यहाँ पर यह टरब आए है, तो अगर आप उसको लेगो, तो A प्लेस भी और से बारा फर्मुला बता है, A की वीडियो ए, X और B की वीडियो ए, B वीडियो ए, B वीडियो ए, B वीडियो ए, वहाँ ने गालाया, और रोल से लिख पर यहाँ पर हमने उसका SVB य है, तो यहाँ पर कोणप एब नहीं है एक फोर नहीं है, और यह 1-2-1-2-1-2-1-2 आपी, तो आपर भी फोर एदियो और नहीं है, तो निचे दोर बताँ से मोगे, तो आपने इसको यह तो यह वारंटाइ भी लिए और यह अपनी जनापट पिर इसके बाद हमें इसी वीट चाहिए तो हमने स्क्वेर रूट लिया, तो यहाँ पर स्क्वेर रूट लियने के बाद हमने इस वीट को ब्लास मैस में किना है, हमें इसी वीट चाहिए तो इस काम को हमने शेफ के सेट, पिर इसके बाद यह स्क्वेर रूट हमने अलेदे क है इस भर भी को इस फ़र को हम दूस्प्र में शते दो डूस्क्र मेर और उनक है केसर लूए है और एक हются पूर है नेशे डिनामनेर में तो सें टामे तो एक दो डिनामनだ च्जक्र में ये वजल य preciso लो और पिर इसके बाद ये अपनी जगह पर पिर इसके बाद हम जाते हैं सिल्यूशन की तरफ हमने आपको डिस्क्रेप्शन में टाइम लाइन दिया है अगर आपको जो भी पार्ट नहीं आता तो डार की उस पार्ट पर जाएं पहला पार्ट है कोईशन नमडर त्री में पार्ट नमडर वन एक्सक्यार माइनस 8 एक्स प्लस 15 एकुल टू जीरो Student Steps यह है कि जो भी क्विस्टन आपको given हो तो सबसे पहले आपनी क्या करना है कि इस क्िस्टन को आपने बनाना है पहले Quadratic Equation पिर इसके बाद E, B, C की वेल्यू आपने Find करनी है Compare करना है Quadratic Equation के जर्नल फार्म के साथ तो हम ने इस इक्विशन को repair किया जर्नल फावां थी quadratic equation के साथ तो A की value और ही है 1 B की value है minus 8 और C की value है 50 वो हमने लिख लिए और इससे पहले हमने quadratic equation का formula derive किया था यह quadratic equation का formula है इस formula में put करो तो हमने put किया B की value है minus 8 minus 8 whole square minus 4 अपनी जगा पर A की value है 1 C की value 15 divided by 2 है A की value है 1 पिर इसके बाद minus minus plus plus minus अपनी जगा पर minus 8 square का मतलब यह कि minus 8 को आपने 2 times multiply करना है तो उससे 64 आया पिर इसके बाद 4 पो multiply किया 15 के साथ तो उससे minus 60 आया सही है student पिर इसके बाद हमने इस दोनों को subtract किया तो उससे 4 पिर इसके बाद square root of 4 से 2 आता है अब यहाँ पर दो inclusion बने है तो हमने एक को plus में लिया है दूसरे को minus में लिया है पिर इसके बाद हमने ends की video को simplify किया after simplification x की दो videos अगई तो उसको हम solution set के थे question number 1 part question number 3 में part number 1 की जो solution set है वो 5 और 3 है पिर इसके बाद question number 3 में part number 2 x के माइनस 2 x माइनस 4 इकल टू 0 सबसे पहने हमने क्या करना है इस equation को compare करना है quadratic equation के साथ तो बिलकुली compare हो सकता है गर compare नहीं हो सकता तो पहने हमने quadratic equation बनानी थी A की value है 1 B की value है minus 2 C की value है minus 4 पिर इसके बाद आपने quadratic formula derive किया है उस quadratic equation में put करनी है B की value है minus 2 minus 2 A की value है 1 C की value है minus 4 हमने putting किया quadratic equation में पिर इसके बाद हमने simplification करनी है तो minus minus plus minus 2 का square है तो इससे 4 आता है इसके बाद minus minus plus 4 further 16 उन दोनों को solve किये तो उससे 20 आए अब इसके बाद इस 20 का तो square root नहीं बनता 3 का square 9 होता है 4 का square 16 होता है 5 का square 25 होता है तो 20 तो नहीं आता अब हमने इसको बनानी है square root के लिए तो हमने इसको इस तरह split किया कि एक टरम तो divide हो जाए या cut हो जाए square root के साथ तो 4 और 5 को हमने split किया और 20 को हमने split किया 2 parts में 4 और 5 में और 4 का square 4 बनता है तो हमने इस 4 को 2 के square में लिख लिए और टू का स्क्वेर स्क्वेर रूट के साथ कैंसल हुआ तो टू बाहर आया फिर इसके बाद हमने यहाँ पर बीट हुए यहाँ पर बीट हुए इस टू को हमने कामल लिया है फिर इसके बाद टू और टू कैंसल हुआ तो एक एक्स की वेलियो यह आई और डिस्री ए ये सल्यूशन से ट्रें पार्ट होगा पार्ट नमबर तरी की तरफ हम जाते हैं तो आप उसको देखो तो यहाँ पर सी की विल्यो जीरो हो रहे हमने सी की विल्यो जीरो लगा है पिर इसके साथ कंपेर किया क्वाड़िक एक्वीशन के साथ एक विल्यो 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 एक 9 को आमने splat करमें तो वेल्योस में, तो 3 मल्लिप्ले 3, और 3 स्क्वेर, स्क्वेर रूट के साथ कैंसल हो है, तो यहाँ पर 3 और मैनस 3 दो इक्वेशिन वनने, एक इक्वेशिन प्लस में हमने लिकना है, दूसरा मैनस में, इसके बाद 3 मैनस 3 से 0, और मैनस 3 मैनस 3 से 6, इसके इसके बाद हमने इसको solve किया, तो solution set आए, एक 0 और दूसरा मैनस 3 दिवाइड वाइड वाइफ, पार्ट नमबर 4 है, 3 x मैनस 2 प्लस 1, सबसे पहले हमने quadratic equation बनानी है, तो 3 x को हमने इसके साथ मैनस 2 के साथ मैनस 2 के साथ मैनस 2 आए, प्लस 1, एक quadratic equation बढ़ गा है, इसके बाद quadratic equation को compare करना है quadratic equation आप के general form, a की value है 3, b की value है minus 6, sin की value है 1, पर इसके बाद step किया है कि quadratic formula में put करो, तो हमने quadratic formula लिख लिख लिया और यहाँ पर हमने putting किया, quadratic equation में putting करने के बाद, इसको हमने simplify form में लिखना है, 6 plus, minus, minus, plus, minus 6 square, से 36 आता है, और 4 multiply, 3 से minus 12, पर इसके बाद उन्दों को हमने solve किया, तो उससे 24 आया, विससे तरह हमने 20 को square root of 20 को हमने split किया था, 2 values में, तो हमने दुबारा 24 को भी split किया, 2 values में, तो square root 4 पर भी है, और 6 पर भी है, तो square root of 4 बराबर रहे किसका, 2 का, किस तरह बराबर है, तो हमने उसको split कर रहे है, 2 values में, तो 2 multiply 2 से क्या आदा है, 4, और फिर उसको हमने इस फार्म में लिख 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 लिख, तो ऊसे 3 आया, 4, 6 के साथ cancel हो आए, तो यहां पर 3 आया है, पर इसके बाद हमने इस equation को plus में भी लिख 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 लिया है, और minus में भी, 3 उसकी नीचे भी लिखा है और इसके नीचे भी तो यहां से 1 ब्लस स्क्वेर रूट आफस्स दिवादेड बहे तरी यहां से 1 माइनस स्क्वेर रूट आफस्स दिवादेड बहे तरी तो दो सॉलुशन से आना है फिर इसके बाद पार्ट नंबर 6 है 6 x square minus 17 x plus 12 is equal to 0 Substitually compare करो quadratic equation के साथ यह में सिक्किवे यह हमने find है पर इसके बाद quadratic formula में हमने putting किया है After putting we will simplify this equation तो minus minus plus minus square of minus 17 x 289 आता है Calculative को उटाओ और minus 17 को 2 times multiply करो किस तरह multiply करेंगे minus 17 multiply minus 17 तो उससे आपको answer मिलेगा 289 पिर इसके बाद 4 multiply 6 multiply 12 करो तो उससे answer आएगा आपको minus 288 उन दोनों को subtract किया तो उससे 1 आया square root of 1, 1 के बराबर होता है पर इसके बाद 2 equation बढ़ गई एक plus में एक minus में उसको हमें simplify किया तो उससे 2 values आगई पर इसके बाद है part number 6 x square divided by 3 minus x divided by 12 is equal to 1 divided by 24 student आपको पताए कि ये एक quadratic equation है लेकिन divide में ही values है तो सबसे पहले हमने इस 24 को multiply किया है हर return के साथ तो यहाँ से इन दोनों को cancel करो तो उससे add आया उन दोनों को cancel करो तो उससे 24 और 24 को cancel करो तो उससे 1 आया तर इसके बाद उसको हमने हिस set पर shift किया तो minus 1 आया तो यह है quadratic equation बट गए इस quadratic equation को compare करना है quadratic equation के channel farm के साथ हमने compare किया तो इसके बाद comparison के बाद हमने ABC की value find की ABC की value find करने के बाद इस quadratic formula में हमने putting किया है putting के बाद क्या करना है simplification करनी है तो हमने simplification शुरू की minus minus plus और ये ब्लस मैनस फ़नों हो एका, तो माइनस टू स्क्वेर से 4 आता है, और माइनस माइनस प्लस और 4 एंड आर 32, पर इसके बाद 32 और 4 गो एंड किया तो से 36 आया, स्क्वेर रूट अफ तर तर ती सिक्स की बराबर होता है, कल्कुलेटर को दे दो स्क्वेर रूट अफ तर वेडियो आगई 1 divided by 2 और दूसरी वेडियो आगई माइनस वन डिवेडिल को फोर बाई फोर स्टुडेंट ये था आज का हमार लेक्ट्टर स्टुडेंट अगर आपको एक वाड़िटिक एकुशन मिल जाए और आपको काया जाए के उसको सिंद्व साल्फ करो तो आप डारे का हमार लेक्टर थेंक्स वाचिं वाचिं इस वीडियो